विद्यार्थी मित्रों, इससे पूर्व हमने संतवाणी इस कविता के पहले पद को सरल हिंदी भाषा में समझे। उसका पहला पद संत मीराबाई का था। इस पद में हमने मीराबाई को अपने प्रभु यानी श्री कृष्ण कन्हैया की भक्ति में लीन देखा, अनुरक्त देखा। आइए अब हम इस कविता के दूसरे पद की ओर चलते हैं। ये पद गोस्वामी तुलसीदास द्वारा लिखित है, जो कवितावली से लिया गया है। इस पद में गोस्वामी तुलसीदास ने श्री राम के वनवास का एक मर्मम चित्र, एक मर्मम दृश्य यहाँ पर प्रस्तुत किया है। यहाँ पर श्री राम जब वनवास के लिए निकलते हैं, उस समय का दृश्य जो है गोस्वामी तुलसीदास यहाँ पर प्रस्तुत करते हैं। अपने इस पद में गोस्वामी तुलसीदास कहते हैं कि पुरते निकसी रघुबीर बधु, धरी धीर दये मग में डग द्वय। यहाँ पर गोस्वामी तुलसीदास कहते हैं कि नगर से निकले, नगर अर्थात अयोध्या नगरी से निकली। रघुबीर बधु, रघुबीर श्री राम को कहा जाता है और रघुबीर बधु यानी सीता। सीता जो है वो अयोध्या नगरी से बाहर निकली, साथ में श्री राम भी है और लक्ष्मण भी है। धरी धीर दये मग में डग दुवे, अयोध्या नगरी से निकलकर बड़ी मुश्किल से सीता दो कदम ही आगे गई होगी। यहाँ पर मग जो शब्द आया है उसको, उसका जो अर्थ होता है वो रास्ता है और डग का अर्थ होता है कदम, यानी अयोध्या नगरी से बड़ी मुश्किल से सीता जो है रास्ते में दो कदम ही आगे गए होंगे। आगे तुलसीदास कहते हैं, झलकी भरी भाल कनी जल की, परिश्रम के कारण सीता के माथे पर जो है पसीने की बूंदें आ गई। झलकी का अर्थ होता है दिखाई देने लगी, झलक दिखाई देने लगी, और भाल का अर्थ होता है माथे पर, सीता के माथे पर जो है जल की दो कनी आ गई, कनी यानी बूंदे। आगे गोस्वामी तुलसीदास कहते हैं, पुट सूखी गए मधुराधर वय, उसी परिश्रम के कारण सीता के माथे पर जो है पसीने की बूंदें भी आ गई और पुट सूखी गए मधुराधर वय, उनके जो मधुर अधर थे यानी उनके जो होंठ थे वो भी सूख गए। अधर का यहाँ पर अर्थ होता है ओंठ। आगे तुलसीदास कहते हैं, फिरी बुझती है चलनो अब केतिक। उसके बाद सीता अपने पति से, अपने नाथ से, अपने स्वामी से यानी श्री राम से पूछती है कि फिरी बुझती है, वो फिर पूछती है। बुझती का अर्थ होता है पूछती है, और फ्री यानी फिर, वो फिर अपने पति से पूछती है। क्या पूछती है कि चलनो अब केतिक, कि हमें अब और कितना चलना है। केतिक का अर्थ होता है कितना।
आगे सीता फिर अपने पति राम से पूछती है, पर्णकुटी करी हो कित हवे? और हमें वन में जाकर हमारी जो पर्णकुटी है, हमारी जो पत्तों से कुटिया बनानी है, वो कुटिया हम कहाँ बनाएंगे? यहाँ पर जो शब्द पर्णकुटी आया है उसका अर्थ होता है पत्तों से बनाई गई कुटिया या झोपड़ी, और कित का अर्थ होता है कहाँ। सीता जो है अपने पति राम से पूछती है कि हम जो पत्तों की झोपड़ी बनाएंगे वो कहाँ बनाएंगे। आगे जो है गोस्वामी तुलसीदास कहते हैं, तीय की लखी आतुरता पिय की। सीता की इस आतुरता को देखकर, इस बेचैनी को देखकर, इस परिश्रम को देखकर, आतुरता कहते हैं बेचैनी को, लखी का अर्थ होता है देखकर, और तीय का अर्थ होता है पत्नी। पत्नी की इस आतुरता को देखकर अखियां अति चारू चली चल जय। श्री राम की आँखों, जो खूबसूरत आँखें, जो सुंदर आँखें, उनकी आँखों में भी पानी आ जाता है, यानी उनकी आँखों में भी अपनी पत्नी की इस आतुरता और परिश्रम को देखकर उनकी भी आँखों में पानी आ जाता है।